तॉल कर रहे हैं? तुके साथ मुझे लंबी पोलिटिकल इस्टिर बात करें इवए कि खिर को लुटे वोलूedel अब civरें इस्टिर हएला है? एब टॉपको एब गयाकर साथ में, मालismandu waso Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta एब टॉपको जड़ा है कर दो बाति कि आए I Saaduk वानि पाधि वह में है बाति कि ठिएगे और गलेगे इस्टोभक ने नहित No एक मिने टेकरेट आज हमारे कॉंग्रेस के बहुत वरिष्ट नेता लिखविजे सिंग जी और मैं यहां आये हैं राहुल गांधी जी के ओर से भारत जोडो यात्रा के ओर से कॉंग्रेस पार्टी के ओर से जो लोग घायल हुए हैं अस्पताल में हैं नर्वाल में जो दो ब्लास्ट हुए कल सुबह उनके प्रतिसाहनुबूती प्रकट करने वो कैसे उनका देखबाल हो रहा ह क्या treatment हो रहा है उसके बारे में जानकारी लेने के लिए तो हम कुछ मिनिट यहां बिताएं हैं कल उसी जगह से भारत जोड़ो यात्रा जाने वाली है इसलिए हमारे लिए भी इचिंता की बात है हम विश्वास रखते हैं कि प्रशासन यहां राज्य में और केंद्र में सुरुक्षा के नजरिये से जो कुछ कारवाइ करनी है वो जरूर करेगी राहूल जी के सुरुक्षा के बारे में हम कभी compromise नहीं कर सकते कोई समझोता नहीं कर सकते कोई यहाँ वहाँ शॉर्टकट नहीं ले सकते कल दो बम ब्लास्ट हुए क्या ये भारत जोड़ो यात्रा को रोकने के लिए किया गया हम नहीं कह सकते ये खूफिया एजनसी और सेक्यूरिटी एजनसी ही बता पा दिए पर हमें विश्वास है कि अब तक जो हमें सहयोग मिला है प्रशासन से खास तोर से यहां के लगी से उनके सलाकारों से सुरक्षा बलों से वो बरकरार रहेगा इस हादसे के बारे में जो कुछ इन्वेस्टिगेशन होने वाला है वो करेंगे और कल 23 तारिक सुभे भारे जोड़ो यात्रा करीब आज सुभे हम लोग कभी करीब 21 किलो मीटर चले कल 22 किलो मीटर चलेंगे कल दोपहर को भारे जोड़ो यात्रा नहीं होगा वो पहले से ही प्रोग्राम बनाया गया था पर 22 किलो मीटर जरूर हम चलेंगे और जरूर नर्वाल मुश्किल से डेड़ किलो मीटर दो किलो मीटर दूरी से ही हम गुजरेंगे जहां कल के हाथ से हुए थे तो मैं इतना ही कहूंगा कि हमें पूरा विश्वास है कि यहां की प्रशासन इतनी चिंदित है जितना हम चिंदित हैं आतंकवात के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी होगी पर मैं कहना चाहता हूँ कि भारत जोड़ो यात्रा को कोई नहीं रोक सकता है सेक्यूरिटी कारवाई करने की जरूरत है जो कुछ हमें सला दिया जाएगा हम उसका पालन करेंगे जो कोई हमें परिवर्तन करने हैं हम करेंगे पर कल जरूर भारत जोड़ो यात्रा उसी एरिया से गुजरेंगे कश्मीर का शेडूल आज शाम तक तै हो जाएगा आप मानेंगे मेरे साथ कि इसमें बहुत समवेदनशील तरीके से हमें करना है पर 27, 28 और 29 को कश्मीर में भी भारत जोड़ो यात्रा होगा और 30 तारीकों तो अंतिम समार होगा इसके डीटेल आज रात तक फाइनलाइस किये जाएंगे अब तक 25 तारीक के रात को प्रोग्राम फाइनलाइस होआ है और आपको मिल भी जाए क्योंकि आज ये गंभीर मामला है हम ये जो घाइल हैं उनसे मिलने आए हैं उनके प्रतिसाहानुभूत ही प्रकट के हैं राहुल जी के और से कॉंग्रेस पार्टी के और से और हम उनको शुकामनाएं देते हैं कि वो जल्द से जल्द अपने घर वापस लोटें पर एक बात मैं जरूर कहूंगा जो दिगवेजे सिंग जी ने भी कहा है कि मुआफ़े के मामले में प्रशासन को और पुनर विचार करने की जरूरत है मैं जानता हूँ एल जी साब ने पचास हजार रूपिय का कॉंपेंसेशन कल गोशना किया उन्होंने हम चाहते हैं कि इस पर पुनर विचार हो ताकि जो लोग काफी घायल हुए है उनका उनकी लाइवलिहूर उनकी रोज़ाना जिन्दगी में जो अभी बदलाव आएगा वो उसको कैसे वो सही तरीके से उसका सामना करें अगर मुआफ़ा बढ़ाना है तो हम इल जी से गुजारिश करेंगे तो इस पर विचार करें शुक्रिया